हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल मैथ मस्ती में और मैं हूँ भीपिनियादव मैं आपको बता दूँ अनकाडमी का मैं वहरिवाइट एडुकेटर हूँ और यहाँ पर नीचे में, डिस्क्रिप्सन में मैं उस वीडियो का लिंक दे दे रहा हूँ आप जाएए, LCMHCF का पहले देखिए, पार्ट वन, पार्ट तू, पार्ट थी, पार्ट फोर, ठीक है, और पार्ट फाइव यह पांच वीडियो देखिए अगली वीडियो में पांच के बाद छे से स्टार्ट होगा वो मैं ले के आऊँगा और आपको सुचना देदू हलो दोस्तो स्वागत है आपको अपने यूट्यूब चैनल मैत मस्तिपर और मैं हूँ चंदन कुमार तो चलिए दोस्तो इससे पहले मैंने आपको पूरा कलेंडर परा रखा है आज मैं आप लोगों को कलाउग परहाने जा रहा हूँ आज यह कलेंडर का पार्ट कलेंडर को तो पहले परहा ही रखा हूँ आज यह कलाउग का पार्ट वन होगा तो चलिए देखते हैं देखते हैं कि कलाउक से किस किस टाइप के परशन पूछे जाते हैं तो कलाउक मतलब घरी होता है तो इससे परशन पूछा जाता है आपका तीन तरह का कोश्चन पूछा जाता है पहला है आपका कोन पर अधारित परशन पहला कोन पर अधारित परशन दूसरा दरपन पर ती बीम पर अधारित परास्न, तीसरा इसमें पूछा जाता है समय पर अधारित परास्न, तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कोन पर अधारित परास्न को, सबसे पहले कोन पर अधारित परास्न को देखेंगे, सबसे पहले कौन पर अढ़ाई पराशन परहेंगे इसमें कहता है देखिए यह एक आपका घारी है इस घारी में इस घारी में अभी बारा बज रहा है मीनत बाला सुई बारा होता है घंता बाला सुई मीनत बाला से छोटा होता है देखिए बारा उसके बाद यहाँ एक दू तिंग चार पांच छो साथ आठ नव दस एगार मीनत बाला सुई जब यहाँ पर आएगा मीनत बाला सुई यहाँ पर आजाएगा एक के सामने आजाएगा मतलब यह पांच मीनत चल दिया है जब मीनत बाला सुई दू के सामने आएगा तो कह मीनत चल दिया दस मीनत मिनट इसी तरह से 3 पर आएगा तो 15 मिनट 4 पर 5 पर 6 पर चलते चलते यहाँ यदि 12 पर आजाएगा तो कहे मिनट दूरी तै कर लिया है 7 मिनट 1 पर तो 5 मिनट 2 पर तो 10 मिनट 3 पर तो 15 मिनट इसी तरह से 12 पर आएगा तो 12 पचे 7 मिनट तो यहां देखेंगे अब मीनट वाला सुई जो है साथ मीनट मतलब एक घंता में मीनट वाला सुई एक घंता में एक घंता में पूरा बिर्थ का निर्मान करता है मीनट वाला सुई एक घंता में पूरा बिर्थ का निर्मान करता है मिनट वाला सुई एक गांटा मतलब 7 मिनट में 307 साट का कोन बना रहा है एक मिनट में 307 बटा 5 मिनट वाला सुई एक मिनट में 307 बटा 7 का कोन बनाएगा तो इस तरह से यहां इसको काता जाएगा साथ मतलब मीनट वाला सुई एक मीनट में केतना डिगरी का कोन बना रहा है छो डिगरी का मीनट वाला सुई एक मीनट में छो डिगरी का कोन बनाता है अब आगे बढ़ेंगे इसमें मीनट वाला सुई एक मिनट में छो डिगरी का कोन बनाया आप इसी तरह से घंटा वाला सुई को घुमाएंगे तो घंटा वाला सुई यहां से बढ़ेगा एक के सामने आ जाएगा तो क्या घंटा हो जाएगा एक घंटा घंटा वाला सुई बारा से एक पर आएगा मतलब एक घंटा चल दिया फिर दू पर आएगा तो दू घंटा चल दिया तीन पर आएगा तो तीन घंटा चार पर आएगा तो चार घंटा इसी तरह से आपका ही घुमते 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 बारा पर आजाएगा घंटा व बीर्थ का निर्मान कर रहा है, तो पूरा बीर्थ में केतना दिगरी का कोन बनता है, 307 दिगरी का, तो घंटा वला सुई, यहां से घंटा वला सुई को यहां से ऐसे घूमते घूमते यहां तक आने में, केतना घंटा चलना पर रहा है, 12 घंटा, तो घंटा वला सुई, 12 घं गंटा में कितना दिगरी का कौन बना रहा है 307 दिगरी का बारा गंटा में 307 दिगरी का इसलिए एक घंटा में कितना दिगरी का बनाएगा तो एक घंटा में 307 दिगरी बटा साथ का एक घंटा में 307 दिगरी बटा साथ का तो यहां से काटा जाएगा 12 घंटा में 307 डिगरी का तो एक घंटा में 307 डिगरी बटा 12 मतलब हो जाएगा कट करके 30 डिगरी तो घंटा वला सुई एक घंटा में कितना डिगरी का कौन बना रहा है 30 डिगरी का या घंटा वला सुई है आपका या बना रहा है एक घंटा में एक घंटा में 30 डिगरी का कौन और मीनट वाला सुई मीनट वाला सुई एक मीनट में 6 डिगरी का कौन बना रहा है मीनट वाला सुई एक मीनट में 6 डिगरी का कौन बनाता है और घंटा वाला सुई एक घंटा में 30 डिगरी का कौन बनाता है कि यह आपका दो कॉंसेप्ट हो गया इसका एक लास्ट कॉंसेप्ट था है उसको पढ़ लिजिएगा उसके बाद जो है हम लोग कोश्चन पर चलेंगे चलिए अब आगे देखते हैं इसके थार्ड कॉंसेप्ट में यहां घंता वला सुई एक घंता में कितना डिगरी का कौन बनाता है घंता वला सुई एक घंता में 30 डिगरी का मतलब साथ मिनट में 30 डिगरी का कौन बना रहा है घंता वला सुई एक मिनट में 30 डिगरी बटा साथ का कौन बनाएगा मतलब आपका हो जाएगा कटेगा 30 डिगरी घंता वला सुई एक मिनट में घंता वला सुई एक मिनट में एक बटा डिगरी का कौन बना रहा है तो यह आपका थार्ड कॉंसेप्ट था अब इसके बाद आप हम लोग कोस्चन की और बरहेंगे चलिए फिर से देख लेते हैं मीनट वाला सुई एक मीनट में छो डिगरी का कोन बना रहा है मीनट वाला सुई एक मीनट में छो डिगरी का कोन बनाता है फार्स्ट कॉंसेप्ट आपका इसके लिए यह हो गया आप दूसरा में आजाए घंता वाला सुई घंता वाला सुई एक घंता में केतना डिगरी का कोन बनाता है तो 30 दिग्री का घंता वाला सुई एक घंता में 30 दिग्री का कौन बनाता है अब आजाएंगे घंता वाला सुई पर ही घंता वाला सुई एक मीनट में एक बटा दू दिग्री का कौन बनाता है यही तीनों को ध्यान में रखना है उसके बाद आपका सारा कोश्चन सोलफ हो जाएगा कौन पराधारी चलिए अब आते हैं कोश्चन पर पहला कोश्चन है आपका पहला कोश्चन है आपका छो बज कर छो बज कर बीस मीनट मतलब यह तना बजे घरी के इतना बजे घरी के घंटा एबं मीनट के सुई के बीच मीनट के सुई के बीच के बीच कितने डिगरी का कोन बनेगा कोन निकान ला है छो बज के बीस मीनट पर घरी के घंटा एबं मीनट के सुई के बीच का कोन निकान ला है तो घंटा और मीनट के सुई के बीच का कोन बराबर ठीटा ले लिए तक कोन बराबर होता है ध्यान दिजिएगा यहां पे कोन बराबर होता है 30 डिगरी गुना घंटा 30 डिगरी गुना घंटा माइनस माइनस 11 बटा 2 गुना मीनट घरी के घंटा और मीनट के सुई के बीच बना कोन थीटा होता है तो थीटा बराबर घंटा और मीनट के सुई के बीच का कोन बराबर 30 degree गुना घंटा माइनस 11 बटा दू गुना मिनट तो question में आपको कह रहा है 6 बज कर 20 मिनट पर घरी के घंटा एबं मिनट के सुई के बीच कितने degree का कोन बनेगा तो चलिए 6 बज रहा है 6 बज रहा है और मिनट में 20 मिनट हो रहा है तो 6 बज के 20 मिनट पर बोला है तो घंटा में कहे घंटा 6 बज रहा है मतलब घंटा वाला सुई 6 घंटा चल दिया है तो घंटा में केतना घंटा लिजिएगा 6 घंटा तो 30 degree गुना 6 माइनस 11 बटा दू गुना मिनट मीनट में आ जाए ये मीनट में क्या मीनट है 20 मीनट तो यहाँ पर 20 लिख देंगे अब इस तरह से यहाँ इसको स्वल्व करिएगा 30 गुना 6 180 डिगरी माइनस दूसे यहाँ पर 10 बार में कट जाएगा तो एकारद नहाँ 110 तो 180 में से 110 घटेगा आपका क्या आ जाएगा 70 डिगरी तो यहाँ आपका एंसर हो जाएगा घारी के घंटा और मीनट के सुई के बीच का कौन इस फर्मूला से निकाला जाएगा तो यहाँ आपका एंसर हो गया 70 डिगरी चल यह बढ़ते हैं अगला कुस्टन में देखते हैं अगला कोस्चन है आपका आठ बज कर 40 मिनट पर घरी के घंटा एवा मिनट के सुई के बीच सुई के बीच कितने अंस का कौन बनेगा घंटा और मिनट के सुई के बीच का कौन इस ट्रीक से निकाला जाता है तो चलिए देखते हैं आठ बज के 40 मिनट हो रहा है मतलब यहाँ पर आठ बज रहा था घंटा वाला सुई आठ घंटा चला होगा तो घंटा में आ जाएगा आपका आठ माइनस एक गारव बटा दू गुना में मिनट तो मिनट बड़ा सुई 40 मिनट चला है तो यहाँ गुना कर देंगे 40 से 40 कटेगा दूसे 20 बार में और यहाँ गुना करेंगे तो 30 गुना आठ दूसा चालिस डिगरी माइनस 11 गुना बीस 11 में 20 से गुना करिएगा तो 11 गुना बाइस एगो जीरो है उतार दिया जाएगा एगो जीरो अब दूसा चालिस में से दूसा बीस डिगरी घटाईएगा तो घट के यहाँ जाएगा बीस डिगरी तो आठ बज के 40 मिनट पर घरी के घंटा और मिनट के सुई के बीच का अगला कुश्चन में अगला कुश्चन है चाओ बज के 36 मिनट पर घरी के घंटा एवं मिनट के सुई के बीच कितने अंसका कौन बनेगा तो कोन होता है ठीटा तो कोन बरावर होता है 30 डिगरी गुना एच माइनस 11 बटा दू डिगरी गुना मिनट तो 30 डिगरी गुना एच माइनस 11 बटा दू डिगरी गुना मिनट तो घंटा में देख लेंगे यहां 6 बज रहा है तो घंटा वला सुई 6 घंटा चला होगा मतलब यहां पे 30 डिगरी गुना घंटा का भैलू 6 रखियेगा माइनस 11 बटा 2 डिगरी गुना मिनट तो मिनट में कई मिनट चल चुका है 36 मिनट तो यहां 36 से गुना कर देंगे अब काटेंगे इसको 18 दुना 36 30 में 6 से गुना करिएगा 180 डिगरी हो जाएगा और यहां 11 में 18 से गुना करिएगा तो यह आपका एक साव अन्ठानमे डिग्री हो जाएगा अब यहाँ पर इंसर देना है तो इंसर कईसे दिजिएगा तो यहाँ जो भी आएगा बरका में से छोटका घटा लेना है जो भी आएगा बरका में से छोटका घटा लेना है जरा गौर से सुनिएगा तो यह हो जाएगा आपका 18 डिग्री इंसर हो जाएगा यहाँ पर 18 डिग्री तो 6 बज़ के 36 मिनट पर घरी के घंटा और मिनट के सुई के बीच 18 डिग्री का कोन बनेगा चलिए अब बारते हैं आज के कोस्टन नमबर 4 पर कोस्टन नमबर 4 में बढ़ते हैं चार नमबर कोस्टन है आपका दू बज़ के 30 मिनट पर दू बज़ के 30 मिनट पर घरी के घंटा और मिनट के सुई के बीच कितने डिग्री का कोन बनेगा दू बज़ के 30 मिनट बोल रहा है तो यहां पर कोन होता है ठीटा ठीटा बराबर 30 डिग्री गुना एच तदू बज़ रहा है घंटा में दू रखेंगे माइनस से गार बटा दू डिग्री गुना में मिनट बाला में कर मिनट हो रहा है तीज मिनट तो तीज से गुना हो जाएगा दू से तीज कटेगा पंदरा बार में तीज गुना साथ डिग्री माइनस पंदरा में एगार से गुना करेंगे तो 165 आ जाएगा उल्टा या सीधा जैसे भी हो बरका में से ही घटा ना तो यहां पे आपका यह आजाएगा 105 डिग्री तो यह आपका हो गया 105 डिग्री तो दू बज के 30 मिनट पर घरी के घंटा एवं मिनट के सुई के बीच 105 डिग्री का कौन बने इसमें थोरा सा और चेंज होगा कॉंसेप्ट अब हम लोग बरते हैं पच्मा कोस्चन है पच्मा कोस्चन कह रहा है 11 बज कर 20 मिनट पर घरी के घंटा एवं मिनट के सुई के बीच कितने अंस का कौन बनेगा कितने अंस या कितने डिग्री दोनों बात एक ही होता है तो ठीटा बरावर बीच का कौन ठीटा होता है ठीटा बरावर 30 डिग्री गुना एच माइनस 11 बटा दू डिग्री गुना मिनट होता है 30 degree गुना H तो H हो जाएगा घंटा तो घंटा में 11 घंटा माइनस 11 बटा दू गुना यहाँ 20 मीनट दे रहा है मीनट में 20 से गुना हो जाएगा दूसे 10 बार में कट जाएगा 30 में 11 से गुना करेंगे 330 degree माइनस 11 दहाँ 110 degree तो यहां पर घटाईएगा तब बरका में से छुटका घटाईएगा तब 330 में से 110 घटाएंगे 220 डिग्री आ रहा है 220 डिग्री आ रहा है तो आपका हो सकता है कि आप्शन में 220 डिग्री नहीं रहेगा तो सीधा अब ध्यान में रखिएगा जब भी कोन का भैलू 180 डिग्री से ज़्यादा रहेगा तो 330 डिग्री में से घटा के एंसर देंगे जब कोन का मान 180 डिग्री से ज़्यादा रहेगा तो 330 डिग्री में से घटा कर एंसर देंगे कोन का मान 180 से ज़्यादा आ रहा है कितना दे रहा है 20220 कून कामान जब 180 से बढ़ेगा तो 360 से घाटा के एंसर देना चलई बढ़ते हैं अगला कोष्चन में अगला अब होगा आपका कोश्चन नमबर छोग कोश्चन नमबर छोग है आपके आपका बारह बज़कर पांच मिनट पर घरी के घंटा एब मिनट के सुई के बीच कितने अंस या कितने डिगरी का कोन बनेगा घंटा और मिनट के सुई के बीच का कोन पूछ रहा है यहाँ तो बीच का कोन ठीटा होता है ठीटा बराबर 30 डिगरी गुना एच माइनस 11 बटा डू डिगरी या गुना में मिनट तो घंटा में 12 घंटा चल चुका है था 30 डिगरी गुना बारह माइनस 11 बटा डू डिगरी गुना में आपका मिनट में 5 मिनट है तो गुना में आ जाएगा आपका 5 अब यहां पे बारती आई 36 360 degree minus यहां तो आप कोई कटने वाला नहीं है दूसरे तो गुना कर देते हैं तो 11 55 बटा 2 degree हो जाएगा तो यहां आपका 360 degree minus 55 का आधा हो जाएगा 27 अब इसको घटाया जाएगा तो 332.5 degree तो आपका एंसर आ रहा है 332.5 degree तो 332.5 degree तो एंसर नहीं होगा क्योंकि जब भी कोन का मान 180 से जादा रहेगा तो 360 में से घटा के इंसर देते हैं तो कोन का मान यहां पे 180 से जादा की कम 332 मतलब 180 से जादा है तो जादा रहेगा तो घटा के इंसर देना है जादा रहेगा तो घटा के इंसर देते हैं कितना में से तो 360 degree में से तो आपका एंसर आ रहा है 27.5 डिग्री इंसर आ गया 27.5 डिग्री आज मैंने कलाउग का पार्ट वन खतम कर दिया है अगर हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक, सेयर और कॉमेंट जरूर करें और आप हमारे चैनल पे नए है तो लाल कलर में जो सब्सक्राइब होगा उसको सब्सक्राइब कर लेंगे और बाद में जो बेल आइकन आएगा उसको भी दबा लेंगे